देखिए बच्चे आपके आज की ग्लास मेंट हम चैप्टर स्टार्ट करें चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम है बच्चे यहां पर टैबुलर प्रेजेटेशन ठीक है यह बेसिकली एक मिक्स चैप्टर है पधिक का मिक्स पधला कुछ पार्च सके निदर थेखिए और कुछ क्या इसके दर टैक्टिकल चलने वाला है हमारा तो पहले हम इसका थोड़ी सी कि लिए कि टेबिल प्रेजेटेशन कि इस कहा जाता है तो देखो वीटाब प्रेजेशन को समझने के लिए हमें सबसे पहले स तो आप का newspaper जो होए textual presentation है, WhatsApp की chat textual presentation है, तो जो भी आप text के रूप में करते हो, तो हम बोल दे है text message करना है, text message क्यों बोला है और आप लिख के कर रहे हो, तो जो भी text की form में deliver की जाती है, वो सारी की सारी क्या गया लाती है, बच्चे हमारी टेक्टिशा प्रिजें की हमारो इस थी तरीकी के maybe the तो मैं कहांपे गरूंगा किया इटिजब सीधा सा लाजिक है एक क्जामपल लेते हैं मालो चोटी चोटी बाते तुम वैसे कर लेते हैं और चोटी चोटी का भी एक सोटा वरसे न है तो जहां पर दाता बहुत जादा हो जाएगा वहां पर आप टेक्शिल का यूज नहीं करोगे ठीक है अब एक्जाम्पल है रच्छे केता है इन 2007 आउट आप टोटल 2000 एप्लिकेंट्स इन अप्लिकेंट्स इन कॉलेज आप पर गल्या है यह बेसिकली आपको एक्जाम्पल दिया गया किसका टेक्शिल फॉर्मेट का यह मैं नहीं कैसे जादा को प्रेजेंट्स कर सकते हैं तो समझ आ गया होगा बच्चे कि टेक्शिल प्रेजेंटिशन का मतलब होता है जब डाट डाट को टेक्स के तूप्र प्रेज़ेशन ने उसे तरओ न फिन औरह मैचन वेलिःशन is a systematic इतनी दाटा को rows और column के तरूं वे टोगल में दोई चीजे होती है या तो row होता है या पर उसका column होता है row और column के तरूं इसको सामने वाले को समझाते हैं simple manner के अंदर तो जै कहला थी वैपकी tabulation कहलाती है अगर example में आप करनू तो आपकी जो mark sheet होती है वो mark sheet क्या है बेटा एक best example है किसका आपका एक tabulation का कि आपकी mark sheet में भी columns बने होते हैं, rows बने होते हैं और आप उसको जाए गर रहे होते हैं, आपके marks को बरते हैं, ठीक है अब कहते हैं, इसके objectives क्या हैं, यानि कि हम जो tabulation करते हैं tabulation मनाने का reason क्या होता है, सबसे पहला है बच्चे यहां पे to simplify the complex data, देखो आज की rate में एक symbol सा rule है बच्चे हमेना दो तीन तरीके से चीज़े जादा better समझ आती है, क्या, अगर आपको आज की rate में कह दिया जाए, देखो, सीधा सा logic है, अगर आप imagine करके देखो, जो अभी आप YouTube पे recording देख रहे हो, उसके अंदर audio ना हो, सिरफ यह कहे है, टेक्स चलता रहे, और आपको वो टेक्स खुझ से बढ़ना है, करोगे? होई नहीं पाएगा, हेक्टिक हो जाएगा, बहुत जादा पढ़ेगा, कौन सबसे पहली बार, यानि कि क्योंकि उसमें text के साथ audio है, तो मिल्कों पता है कि text को देख ही नहीं दा, आजे तो हो सकते इस पूरे paragraph के अंदर क्या लिखा हुआ है, तो यानि कि complex data को simplify कर देती है, क्या हमारी tabulation, लिखा हुआ है, tabulation aims to present the classified data in orderly manner, the idea is to reduce the bulk of information under the investigation into a simplified and meaningful form, यानि जो बहुत जादा इसका bulk of information है, उसको एक meaningful चीज़ के अंदर convert करके देना, इसका main motive होता है, तो economize space, देखो बेटा, अब simple सा logic है कि आपको एक text बनाना है, तो text के लिए आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, बहुत ज़्यादा लिखना पड़ेगा उस data के बारे में, कि वह 2021 में ये exam हुआ थ और अगर में को simple ये लिखना है कि 2021 ECO और यहां marks, वो एक line में complete हो जाएगा, लेकिन आपको text में ये बताना है कि 2021 के अंदर exam हुआ था उसमें इतने marks रहे थे तो वो 3-4 line ले लेगा, यानि कि जो आपकी textual presentation होती है, बैच्छे, वो क्या कहती है, space ज़्यादा लेती है, और data मिस होता है, उसके अंदर मों कोई quality मिस होती है, यानि जो required थी हमारे को चीजे सारी उसके अंदर हम पढ़ सकते हैं, उसके बार आता है वेटा, to facilitate comparison, इसका best part और एक क्या है अच्छे है कि हमेने इससे comparison करने में मदद मिलती है, वेखो, अगर आपके बास दो अखबार है, उसके अंदर एक-एक paragraph दिया हुआ है, तो उन डोनों paragraph को आप अगर compare करोगे, तो वो ज्यादा easy है, या आपके बास सेम महलने दो अखबार है, एक तरफ एक table है, दूसरी तरफ दूसरी table है, तो table को compare करना easy होगा, obviously बास है table को compare करना क्या होगा, easy होगा, तो यानि comparison के काम भ हम क्या करते हैं बेटा, present कर सकते हैं कि इसके अंदर tabulation के अंदर, ठीक है, अब इसके बाद question हम में थहलाता है, explain the requisites or essentials for a good table, ये question काफी important भी रहा है exam point of view से एक time पर, ठीक है, इसमें से MCQ अभी भी आप से पूछे जा सकते है, requisites का मतलब होता है कि क्या-क्या essential चीजे हैं, जो की required होती है, जब हमें एक अच्छा table बना, यारी table को बनाते time, draw करते time, हमें क्या-क्या चीजे ध्यान में रखनी चाहिए, तो बेटा, सबसे पहले आता है title, देखो title का मतलब होता है, जैसे आप serials देखते हो, तो serial, अब हमें पता है, comedy night with couples है, तो obviously वात है, ये comedy show है, है तो title एक main role play करता है, चाहिए, वो table हो, thumbnail हो, कुछ भी हो, title का मतलब है heading, जिससे कि आप तैचान गरपा होगे कि ये table बना किस चीज के लिए हमारा, तो कहते है, there must be a little, there must be a title on the top of the table, the title must be very appealing and attractive, वो title हमेशा क्या होना चीए पेटा, आपका appealing होना चीए, देखो, एक example लेते ह यूटूब पर आप काफे सारी वीडियो देखते हो, ठीक है, कई हो के अंदर लिखा होता है, simple सा logic होता है, उसमें जो चीज लिखी होती है, जब आप उसे open करते हो, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं मिलता, जैसे लिखते हैं, बहुत सारे text के आते हैं, यूटूब पर एक कोड आपका appealing होना चीज है, जिसको देखते ही बंदा क्या हो, attractor उसको देखने की इच्छा हो, manageable size, manageable size का मतलर है, table नहीं बहुत जादा बड़ा भी नहीं होना चीज, यानि जैसा आपका data है, उस data case आप से आपको क्या बनाना है, बच्चे अपना table बनाना है, यह नहीं आपको सि size of the table should be according to its objective and the characteristics of the data, it should fully cover important characteristics of the data, उसके अंदल बेता है, जितने भी important characteristics है, वो सारे क्या होने चाहिए, cover होने चाहिए, इसके बार आता है, बच्चे, attractive, क्याता है, table should be, should have an attractive get-up, which is appealing to the eye and mind, so that the reader may grasp it without any stain, यानि कि, जब आप बेता table बनावना हो, तो इस सरीके colors का use करो, इस तरीकी की drawings का use करो, वो सामने वाले को देखने के का अगए, वो attractive लगे, ठीक है, अब आप माल लो black color है, आपने black color तो background लग दिया, उसके उपर blue color लग दिया, तो black में blue टोनना इतना आसान नहीं होता, तो उसके उपर आंको पर क्या पड़ेगा, उसकी जोर पड़ेगा आपको पता है, आपको पता है, scroll हो जाएगा आगी की तरह, कोई भी नहीं देखेगा उसे आज की डेट में, तो हमें जब भी table बनाना है, तो हमें कापी attractive बनाना है, ठीक है कि देखने में क्या लगे, वो तोड़ा अच्छा लगे, सुन्दो लगे, जिससे की सामने वाला अच्छे से उसको देख सके, फिर आता है रच्छे यहां पर special emphasis, कि पर data which are to be compared should be placed at the left hand corner of the column and their title should be written in the bold letter, जिस भी चीज़ के बारे में आप कर रहे हो, जैसे आपकी mark sheet होती है, उसके इंदर marks का column, बोल लगे के लिखा हुआ होता है, subjects भी क्या होते हैं, बोल लगे के लिखे चाहिए, वो easily समझाना चाहिए, suit for the purpose, the table should be according to the objective of a statistical investigation, बहीं हम subject पढ़ने है statistics, तो जब आप table बनाओना होता है, इस तरीके से हमें table draw करना है, कि उसके अंदर हमारा जो purpose है वो भी solve हो रहा हो, माल लो मिलको 11th का आपस में comparison करना है, और table में किस से करना हो, 9th class में, तो 9th class के अंदर तो करता है, accountancy economics होगी है नहीं, तो आप उसे compare कैसे करोगे, तो comparison करते हैं, हमें table ऐसा बनाना है कि जो हमारे purpose को क्या करता हो, suit करता हो, फिर आता है simplicity, the table should be a simple and compact so that it is readily, readily, comprehensible, मतलब समझो गया है, actual में किया है कि टेबल बनाते हो नो तो उसके अंदर 5-7 color का use नहीं हो इंदर धनुष, तो वो देखने में ही अच्छा लाज़गा, बिल्कुल बीटी, कि अन्ना को उसमें integration होगी, तो जब भी आप table बनाओ, simple होना चाहिए, easy to understand होना चाहिए, कि सामने वाले को समझ आए, फिर आता है comparison of data, the data which are to be compared should be placed closely, मालनो हमारे ऐसे columns है न, ठीक है, तो अ जाता थोड़े दूर-दूर होंगे, तो उसको compare करते time हो सकता है, जैसे हम क्या करते है, mean-median mode के question करते है, मालनो, app यहां पर होता हमें FDX निकालना होता है, तो कई बार confused होजाते है, app का है, DX का है, तो अगर वो सास्चा होगा, तो वो क्या होगा, तो वो क्या होगा, columns and rows should be numbered, जितने भी columns आप बनाओ, पोशिश करो, आप उसके उपर क्या दो, numbers दो, उस numbers का फाइदा क्या होता है, आपने किसी को send कर दिया, मैंने आपको कोई टेवल बना के बेजा, अब भाई, आपको कोई डाउट हो रहा है, अगर मैंने उस पर numbering कर रखे होगी, तो आप आपको होगे से table के अंदर, fourth column के अंदर मिलको doubt आ रहा है, और उस पर number नहीं है, क्या करोगे, बताने में भी दिखते होगी, यह आप भी दिना पड़ेगा, एक, दो, तून, चार, पाथ, छे, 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 नम्बर वाला, तब भी मिलको भी दूनना पड़ेगा, भी छे, छे आप नागरिक, यानि table ऐसा होना चाहिए कि कोई भी इंसान देखे न, उसे देखते समझ आना चाहिए कि यह table किसके लिए बनाऊ, इसका क्या objective है, क्या समझाना चाहता है, इतना simple बनाना है आपको table, ठीक है, units, units का क्या मतलब होता है बेटा देखो, अब मालो आपके बास स सारी की सारी फियर्स ना करोर्स में है, तो हम बार बार साथ जीरो तरी लगाएंगे न, दस करोड, बीच करोड, एक करोड, हम क्या करेंगे, नीचे तो एक दो ही लिखेंगे, उपर unit define कर देंगे, कि यह सारा किसके अंदर है नीचे, करोर्स में दिया हो, तो एक बास CR प्रोक्सीमेटे का मतलब क्या होता है, जब आप किसी सीज को divide करते हो, तो हमें न उसके बता के चलना है कि पॉइंट के बाद मेरे को double zero तक लेना है, पॉइंट के बाद सिंगल zero लेना है, या पॉइंट के बाद मुझे 30 तक करना है, यानि approximation कहां तक आप करना चाहते हो, व वह भी आपको टेबल में उपर ही क्या करके चलनी है पहले से प्री डिपाइंट करके चलनी है अब यह वाला वेरी इंपॉर्टेंट कि फोर सबसे पहले वेटा जब भी आप टेबल बनाओ तो टेबल के उपर क्या होना चाहिए वेटा नमबर होना चाहिए क्या तेबल अच्छिए क्या है अब दियान से देखो वेटा पहले आप होना चाहिए यहां पेमेर टेबल नमबर में बनेवन तो मेरे वेटानि फंस में श्यरोन का मननिका क्या थैक हेएं वाख भी कोन कहा पर किण से वगराए में कि क्या दी हो तो यह तो किते हैं, इस टेबल शुट भी नंबर्ड फोर इजी इंटिफिकेशन एं फृर्थर रेफरेंस. जब बहुत सारे टेबल साथ बनाओ ना, तो आप उसे क्या दर होगे टैक, लॉजिकल सिक्वेंस में लेकर चलोगे, ठीक है? इस टेबल नंबर में भी ओरन ओन टॉप, ओरन ये रिटन होगा ये, रिटन ओन टॉप ऑफ दा टेबल, एड़ बिगिनिंग ओफ दा टाइटल ऑफ दा टेबल, सब्सक्राइब नंबर लाइक, 12, 2.1, एक्सेक्टरा, इससे बनेविट क्या मिलता है? जैसे आप देख रहे है यूट्यूब पे क्या हो रहा है? उस चेप्स पे क्या हो रहा बच्चे? अगर मैंने चार ग्रासिज ली दिए, जैसे आपकी बीरस की चार ग्रासिज हुई, तो चेप्टर का 12, 12.1, 12.2, 12.3, 12.4, तो वो रेफरेंस दे रहा है आपको की पहली ग्लास, दूसरी ग्लास, त सारे के सारे टेबल नमबर, इसके बार फिर से अगे न आ जाता है बच्चे क्या है आँ पे टाइटल, क्याता हुआ सु टेबल टाइटल, अ कंपनी एवरी टेबल, टाइटल इस ब्रीफ एक्स्टेनेशन ऑफ दे कंटेंट ऑफ टेबल, दा, टाइटल भी क्लियर, सेल्फ टेबल, टाइटल लिखो नो, टाइटल बहुत इंपोर्टन डोल प्ले करता है, रीजन, अगर आपने टाइटल, तो आज की डेट में न, आप कोई सीरियल देखते हो, मालनो, कोई प्रोग्राम देखते हो, तो उसके टाइटल के उपर ही जाते हैं, भई मिरको बता है कि मह महाँवारत है, तो जब महाँवारत स्टाट हो घ Christmas में लडाई होगी, तो मिरको नाम से बता चलियाा कि महाँवारत है, तो यानि जो टाइटल होता है हमारे दिमाग को फिरेछ करता है कि इस टेबल के अंदर क्या घवन होगा, हमें तो टाइटल लिखते का हमें बहुत ध् ना बेटा, caption, caption or a column heading, बेटा, column heading का नाम होता है क्या, caption, one marks में पूछा रहा सकता है कि column की heading को क्या कहा जाता है, तो column की heading को क्या कहा जाता है, बेटा, caption, at the top of each column in a table, column designation is given to explain the figure of column, this caption or column heading, इसे column heading है, caption के नाम से जाना गया है, stubs क्या है, बेटा, caption किसकी heading है, column की, stubs क्या है, बेटा, row की heading है, ये one marks में पूछे जाने वाले important questions है आपके, तो कहते है, like a caption or a column heading, each row of the table has to be given a heading, तो row की भी क्या होती है, बेटा, एक heading होती है, और उस heading को क्या बोला जाता है, यहाँ पे, stubs के नाम से जाना जाता है, ठीके, इसके बाद, बेटा, body of the table, basically, body of the table का मतलब, यहाँ पे table gym तो जानी रहा, जो body बना के बैटा होगा, body of the table का मतलब है, जिस area में आप लिखते हो, यह जो आपने table draw किया, उपर heading आ गई, column आ गई, rows आ गई, बीच का area जिसके इंदर आप क्या कर रहे हो, बेटा, लिख रहे हो चीजों गई, आपने data को present कर रहे हो, वो क्या कहलाता है, बेटा, हमारा body of the table, unit of measurement का मतलब, फिर से again वही है कि बेटा, जो आप measure कर रहे हो, kg में है, liter में है, करोड में है, cm में है, जिस भी measurement unit के अंदर है, वो unit आपको पहले से क्या करके चलनी है, बेटा, define करके चलनी है, there आप तर आता है, बेटा, head note, head note क्या होता है, यह समझते है, basically जब हम title लेते हैं ना बच्चे, अब inspire academy कुछ भी हो सकती है, हो सकता है, dance सिका रहे हो, हो सकता है, singing सिका रहे हो, academy तो कुछ भी कर सकती है ना, इसलिए उसके नीचे left से क्या लिखा हो है, educated to lead, inspired to achieve, क्यों लिखा गया बेटा, वो, वो define करता है, कि यहां तक इसका दाम हो रहा है, education से related काम होता है, जब title किसी चीज़ को explain नहीं कर पाता, तो हम उसके नीचे और एक subheading लिखते हैं, उसको क्या बोला जाता है, एक तरीके से head note बोला जाता है, क्या बोला जाता है, बच्चे उसको head note बोला जाता है, तो लिखा भी होगा, in case the main title fails to convey complete information, a head note is also given in a small bracket, क्याता है, जब आपका main title है, वो आपका define नहीं कर पाए किस चीज़ के लिए, तो आप एक bracket के अंदर क्या करोगे, अलग से head note लिखके लिखे दोगे, ठीक है? क्याता, head note is inserted to convey all the relevant information about the data, अब इसके बाद आता है, पेटा, source note, पेटा, economics की book खोलना, अभी नहीं, उसके अंदर, जितने भी आपको table दिया होंगे, जितने भी table है, आप उसके नीचे ये जुरूर देखो वे, source note, source note का मतलब क्या होता है, कि इस table के अंदर दी गई जानकारी, कहां से मेरे पास आई है, मिलको times of India से मिली है, मिलको आज तक से मिली है, किस source से मिलको data मिला है, वो define होता है यहां पे, इसके बाद आता है बेटा footnote, footnote basically मैं आपको बता हूँ क्या है बेटा, footnote का मतलब होता है conclusion, या पिर आपने कोई अलग से note देना है, जाए तर देख तो ये star बने होता है, बने होता है टेबल के नीचे, dot बन जाएगा, star बन जाएगा, यानि किसी अलग चीज़ को आप समझाना चाहरे हो, footnote वहाँ पे दिया जाता है, वियाद करने का simple सा तरीका headnote से रहे, तो उपर दिया जाएगा title के साथ, foot कहां नीचे है, footnote कहां पे दिया जाता है, टेबल के बिलकुल, आखिर में दिया जाता है, क्यों दिया जाता है, कहता, footnote are mean to clarify anything which is not clear from the heading, titles, tubs and captions, कोई भी ऐसी चीज जो मैं उपर नहीं समझा पाया, या कुछ उसके अलग था, उसको समझाने के लिए मैं अगरता है, footnote डाल लेता हूं कि इसका मतलब ये था, इस conclusion का मतलब ये था, और कहां पे रूज हो सकता है, sorry, माल लो हमने उपर कोई गल्ती कर दी, अब उस गल्ती को करने के लिए मेरे को टेबल को रब करना पड़ेगा, मैंने माल लो permanent marker से लिखा था, pen से लिखा था, तो वो गल्ती हो गई न, तो मैं क्या करूँगा, उस गल्ती को circle करूँगा, नीचे footnote बनाऊँगा, footnote में एक style लगा के लिख दूगा, कि have a mistake shown by this, या फिर मैं लिख सकता हूँ, कि 3 की जगए आपने 30 लेना था, 30 की जगए मुझे यहां पर 35, यानि जो भी आप उपर explain नहीं कर पाए हो बच्चे, वो आप explain कर दोगे, आप अपने footnote के अंदर explain कर द आपको title, title के बाद यह बताया था कि in case, अगर title पूरे तरीके से table को define नहीं कर पारा तो उसके साथ क्या बना देंगे, हम एक head note लेंगे, ठीक है, यह होगा है बच्चे, row, row की heading को क्या बताया था, stub, यह है column, column की heading को क्या बताया था, ठीक है, बीच का यह जो area पूरा का there after सबसे आखिर में क्या आता है बच्चे, आपका footnote, यह जो चीज़ आप table में explain नहीं कर पाए, रह गई है, उसको क्या करोगे, आप यहां पे explain कर दो होगे, ठीक है, अबला question, यह question ऐसा है बेटा, जो सिरफ आपने अभी सुनना है, आपको याल हो जाएगा, hand to hand, आ सकता ह पूछा जा सकता है exam के अंदर, question है, explain different types of a table, अलग अलग तरीके के कितने प्रकार के table बनते हैं, ठीक है, वो tables आप यहां पर दिहान से देखेंगे, सिरफ अभी याद हो जाएगा, आपको बस concentrate यहां पे कीजिए, कहता है classification on the basis of objective or purpose, यह नहीं बेटा, जो classification है, किसकी बेस प होती है, पूरे स्कूल की एक ही बनते है, पस्टू ट्वेल, आप सब के पास आजाती है, आप उसमें से अपनी class देख लेते हो, तो वो क्या हो गया, जनरली पूरे स्कूल के बनाए गई है, या कोई भी ऐसा notice, जैसे कि COVID के अंदर कहा गया, कि सारी shops बन रहेंगी, market बन रह तो कोई भी ऐसी चीज जो जनरली सब के ले निकाली जाती है, बच्चे, वो क्या कहलाती है, हमारी जनरल परफस टेबल कहलाएगा, क्या कहलाएगा, वो जनरल परफस, अब, कहता है, जनरल परफस टेबल, represent the raw data in a great detail and covers variety of information on the same subject, it present the data without any special analytical परफस, यह जैसे डाता उसको वै जनरल परफस का एग्जामपल क्या दिया, आपकी date sheet, special purpose का मतलब हो भी आपकी mark sheet, mark sheet तो सबकी government नहीं होती न, आपके नाम के अलग बनेगी, सबके नाम के अलग बनेगी, तो हो क्या हो गई आपकी, special purpose table, जो individually किसी के लिए बनाई गई है, तो तो तेको क्या लिखका है, क्य अब दूसरी classification किसकी बेस पे है, nature of data की बेस पे, इसकी बेस पे, nature of, अभी पूछूँगा अब अच्छे आप सब से बीच बीच में, अब आता है original table, क्या है आपे, original, अब original table क्या है, इसका example समझो, बेटा अब आपके exams होंगे, exam होने के बाद आपके question paper, answer sheet check होंगी, आप जब भी देखोगे तो आपकी school की MAM होंगी, चाह क्लास teacher हो या आपकी subject teacher हो, उनके पास एक काफी बड़ी sheet होती है, उसमें आपके सारे subject के number लिखे होते है, सारे के सारे, एक बड़ी सी sheet होती है, सबके number उसमें लिखे होते है, वो जो है न, वो क्या है बेटा, वहापे, original table है उनके पास, क्या है बच्चे वो सारे का सारा, original table, अब वो sheet को आपको नहीं दी जाएगी न, उस sheet से क्या किया जाएगा, individual बच्चे के number उतारे जाएगे, उसकी किस में, mark sheet के अंदर, फिर उन numbers को convert किया जाएगा, किस के अंदर, percentage के अंदर, है न, तो ये क्या होगी है, original table, जो आपकी mem के पास है, अब mem ने क्या करा, उसको convert करा और आपकी क्या बना दी, उससे mark sheet बना दी, तो जब उन्होंने mark sheet बनाई, जो mark sheet आपकी बन लीए, वो क्या कहलाएगी, आपकी derived table कहलाएगी, क्या कहलाएगी, वेटा, derived, यानि original table से जो चीज बनाई जाती है, और ज इसके बाद classification on the extent of coverage, coverage की बेस पे कैसे classify किया गया है, सबसे पहला है simple, का मतलब है, मैंने यहाँ पर simple का लिका रिका है, section a number of students, section a number of, देखो कैसे classify करा, यह था, यह सारे sections आ गया है, यहाँ पर number आ गया, यहाँ यहाँ पर single classification है, सबसे बाद में आगे, single classification तो simple, complex table क्या होता है, complex calendar एक तो आटा है two-way table, क्या आटा है, two-way table क्या है, यह देखो, section है, अब section को मैंने आगे number of students को दो जबाइट कर दिया boys और बेश्मे तो यह कहके लाएगा बच्छे मेरे लिए two-way table बन जाएगा यहां पे क्या बन जाएगा यहां पे क्या बन जाएगा यहां पे क्या बन जाएगा यहां हमारे लिए two-way classification करते रहो पहले वाले में classification नहीं थी simple table अबने वाले में दो classification करी टूवे टेबल उससे एगले में तीन classification करी तो वो three-way table हो गया ठीक है और उसके बाद आता है वेटा हमारा manifold table यानि ऐसा table जिसके अंदर तीन से जादा बार classify किया जाएगा दो या तीन से जादा बार classify किया जाएगा देखो कैसे यह रहा आपका table यह यहाँ पर लिखा होगा देखो मैंनी the table which explained more than the three times अब देखो कैसे यहाँ पर मानलो hostel है और स्कोलर ने ले स्कोलर ना इसको मैं और दो जगा पर डिफाइन कर दो रूलर एरिया और अर्बन एरिया तो मैंने वेटा आप क्या करा है इसे तीन से जादा बार classify कर दिया तो यह क्या बन जाएगा बच्चे ले रहे हैं आपे many fall table बन जाएगा ठीक है तो दुबारा बोल रहा हूं जिसमें single table है कुछ नहीं है